अस्सलाम वालेकुम जी। लास्ट लेसन में हमने अंडरस्टैंड करने की कोशिश की थी कि पिक्सल कॉन्सेप्ट क्या है photoshop के अंदर और इसको समझना क्यों ज़रूरी है। इस लेसन के अंदर हम एक इमेज को डाउनलोड करेंगे और ये इमेज अनस्प्लैश से ली गई है। सो नाउ यू नो कि अनस्प्लैश या इस तरह की और जो royalty free image provider websites हैं वहाँ से इमेजेस कैसे डाउनलोड की जा सकती हैं। तो यहाँ पे कुछ सिलेक्शंस टूल को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं जी। ये हमारे पास बड़े सिंपल से सिलेक्शन टूल्स हैं। रेक्टेंगुलर मार्की टूल है, एलिप्टिकल मार्की टूल। आपको एक सर्कुलर सिलेक्शन करनी है तो you can use this elliptical marquee tool. आपको कोई स्क्वेयर टाइप चीज़ सेलेक्ट करनी है रेक्टेंगुलर, तो उसमें आप रेक्टेंगुलर मार्की टूल्स यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको डिफरेंट टूल्स मज़ीद नज़र आएंगे, जैसा कि quick selection tool, magic wand tool, और अगर हम लोग इस ऑप्शन में जाएं तो यहाँ पे आपको lasso tool, polygonal lasso tool, ठीक है, और इसके अलावा मैग्नेटिक लेसो टूल। तो ये देखते हैं कि इन सब में क्या डिफरेंसेस हैं। तो अगर हमने इस ऑरेंज की सिलेक्शन करनी है तो इसके लिए हम लोग स्टार्ट करते हैं जी Quick Selection Tool से, ठीक है। और ये आपके सामने एक सर्कल आ गया। अगर आप इस सर्कल का जो एरिया है उसको इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो अपने कीबोर्ड से स्क्वेयर ब्रैकेट्स को आप यूज़ कर सकते हैं। सो राइट स्क्वेयर ब्रैकेट से इसका साइज़ बड़ा होगा और लेफ़्ट स्क्वेयर ब्रैकेट से इसका साइज़ छोटा होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको सर्कल के अंदर एक प्लस का सिंबल नज़र आएगा, इसका मतलब है कि ये सेलेक्शंस को ऐड करेगा। तो फॉर एग्ज़ाम्पल जी इसको मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, मैंने एक क्लिक किया और उसके बाद हम इसमें मज़ीद सेलेक्शंस को ऐड करते जाते हैं। सो ये जो Quick Selection Tool है ये काम ऐसे करेगा जहाँ पे इसको ज़्यादा कंट्रास्ट नज़र आएगा। फॉर एग्जांपल ये देखें ऑरेंज में और ये जो बैक साइड पे टेबल है इन दोनों के कलर्स में एक आपको प्रोमिनेंट कलर डिफरेंस नज़र आ रहा है। तो ये उसी को अंडरस्टैंड करते हुए जहाँ पे इस ऑरेंज का एज है उसको अंडरस्टैंड करेगा और सिलेक्शन को वहाँ तक एक्सटेंड कर देगा, ठीक है। मैं इस पर क्लिक करता जा रहा हूँ और मैं इस ऑरेंज की सिलेक्शन कर लेता हूँ, ठीक है। पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पे क्योंकि ऑरेंज का एरिया भी डार्क है और पीछे भी अराउंड शेडोज़ की वजह से ब्लैक है, तो पॉसिबिलिटी है कि ये टेबल का एरिया भी कुछ सेलेक्ट कर ले, ठीक है। तो उसको हम लोग बाद में देखते हैं। जैसा कि यहाँ पे इसने कुछ एरिया इस टेबल का भी सेलेक्ट किया हुआ है। तो इस ऑरेंज की सिलेक्शन को कंप्लीट करते हैं जी।
ठीक है, इसको जूम करते हैं और यहाँ पे आके मैं अपने कीबोर्ड से ऑल्ट प्रेस कर रहा हूँ तो आपको एक माइनस का सिंबल नज़र आ रहा है। तो मैं बाहर वाली साइड पे क्लिक करता हूँ, इसका साइज़ हम थोड़ा छोटा कर लेते हैं, ऑल्ट प्रेस करते हैं और इन एरियाज़ को सब्ट्रैक्ट करते हैं। इसको मज़ीद ऐड कर लेते हैं, इसको बाहर आके सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। तो जहाँ पे आपको बेहतर रिजल्ट्स मिलें आप इसको वहाँ पे एंड कर सकते हैं। अगर मैं सिर्फ quick selection tool use करता हूँ तो ये देखें यहाँ पे पॉसिबिलिटी है कि मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग जाए एक्यूरेट सिलेक्शन करते हुए, लेकिन अगर मैं साथ लेसो टूल या कोई और मैग्नेटिक लेसो टूल का इस्तेमाल करूँ तो पॉसिबिलिटी है कि मैं लेस टाइम के अंदर, कम टाइम के अंदर बेहतर सिलेक्शन कर सकूँ। तो यहाँ पे सिलेक्शन काफ़ी हद तक बेहतर हो गई है। ठीक है, इसके बाद जी हम अपने कीबोर्ड से कंट्रोल सी प्रेस करते हैं तो ये क्या करेगा, इन पिक्सल्स को कॉपी कर लेगा। यहाँ से हम एक नई फ़ाइल क्रिएट करते हैं, ठीक है, और यहाँ पे जाके कंट्रोल वी प्रेस करते हैं तो यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है कि जो सिलेक्शन हमने की थी, जो पिक्सल्स हमने सेलेक्ट किए थे, वो पिक्सल्स उसने वहाँ से कॉपी किए और यहाँ पे ला के पेस्ट कर दिए। तो quick selection tool को यूज़ करते हुए आप लोग कुछ इस तरह से सिलेक्शन कर सकते हैं। So in the very next lesson we are going to learn more about the quick selection tool, the lasso tool, the polygon lasso tool. So see you in the next lesson. Thank you so much.